Hello student, good evening. I am Yogesh Chandra Shukla, your biology faculty from Vikram HAP classes. आप लोगों का बहुत स्वागत है आज की क्लास में। मुझे उम्मीद है आप लोगों को बेहतर आवाज आ रही होगी, आप लोग भी बहुत बेहतर होंगे। सभी लोग सुन पा रहे हैं मुझे? हेलो एवरीवन, कितना लेट है देखो। हेलो एवरीवन, सभी लोगों को मेरी आवाज आ रही होगी, मुझे उम्मीद है सभी बच्चे बहुत बेहतर होंगे, आप लोग अपना पढ़ाई बहुत बेहतर कर रहे होंगे, मुझे ऐसी पूरी उम्मीद है। आज हम इलेवेंथ का एंजियोस्पर्म मतलब मींस आखिरी टॉपिक के बारे में हम कुछ बात करेंगे। पांचवा भाई एंजियोस्पर्म के बारे में हम डिटेल करेंगे, इलेवेंथ का पार्ट। ये टॉपिक नीट के लिए उतना ही आवश्यक है जितना बाकी चैप्टर है। बहुत ज्यादा पूछा जाता है प्लांट किंगडम के बारे में। सभी बच्चे आ जाइए फटाफट फटाफट यहां पर जुड़िए, अपने इष्ट मित्रों को शेयर करिए, बता दीजिए कि यहां पर इलेवेंथ की एक और नीट के लिए बहुत बेहतर क्लास चल रही है, ऐसा आप डिसाइड करिए और डेली ज्वाइन हमारी क्लास को जरूर करिए। सभी बच्चों को मैं एक बात इंफॉर्मेशन आज देना चाहता हूं, बहुत बड़ी खुशखबरी है। आप सभी बच्चों की बहुत ज्यादा मांग थी कि नीट की बैच स्टार्ट की जाए, तो हम लोगों ने बहुत जल्दी उसे प्लेटफॉर्म पे लॉन्च कर दिया है। मतलब आज समझ लीजिए ये खबर आज आ गई है कि हम उनने उसके ऊपर काम करना पूरी तरह से शुरू कर दिया है। बहुत जल्दी मतलब गिने चुने दो से तीन दिनों के भीतर आपको उसकी बैच स्टार्ट हो जाएगी और आप लोगों को मिलने लग जाएगी। तो सभी बच्चे जो भी पढ़ना चाहते हैं नीट की बैच को, वो तैयार हो जाएं, ठीक है। देख लो भाई, अपने पास आपके पास दो से तीन दिन का समय है। तब तक जिसने मेरी क्लास अटेंड नहीं की है क्लास अटेंड कर लो, जिसने मेरा एमसीक्यू क्लास अटेंड नहीं किया एमसीक्यू क्लास अटेंड कर लो। और उसके बाद यदि लगता है हमारे बाकी टीचर्स का जो व्यू है वो भी आप देख लीजिए, और उसके बाद यदि आपको लगता है कि आप हमारे साथ नीट ज्वाइन कर सकते हैं या सॉल्व करने की तरफ आप बढ़ सकते हैं, तो फिर आप हमारा वीडियो या हमारा पेड कोर्स जरूर ज्वाइन करिए। तो नई बैच स्टार्ट हो रही है, नीट के लिए स्टार्ट हो रही है, within two to three days ये बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाने वाला है। तो आप लोग इसके लिए तैयारी कर लीजिए, आप लोग इसे स्टार्ट करने की कोशिश करिए और पैसे जोड़ना शुरू कर दो भाई। जो भी गुल्लक गुल्लक में थोड़े बहुत पैसे जोड़ रखे हैं ना, निकाल लो और उसे अब यहां पर खर्च करने की बात है। अब पहली बार इन्वेस्टमेंट, अच्छा इन्वेस्टमेंट करने की बात है। बुक कॉपी ये सब में इन्वेस्टमेंट करके बहुत ज्यादा पैसे वेस्ट हो चुके हैं वैसे भी। अब अच्छी जगह पे इन्वेस्टमेंट करो, अच्छी बैच में स्टार्ट करो, ठीक है। तो इस तरह से नीट की बैच बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाला है। आप लोग बस तैयारी कर लीजिए, ढूंढ लीजिए यूट्यूब में और बेहतर कोई क्लास आपको नजर आए तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर आप लोग हमारी क्लास यदि अच्छी लगती है तो जरूर ज्वाइन करना, ताकि क्योंकि नीट की बात है भाई, सपने की बात है, डॉक्टर की बात है, पैसे हर चीज नहीं होती, छोटी मोटी चीज। आप लोगों को सस्ती चीज हजारों जगह मिल जाएगी, गली गली खोले कोने पे मिल जाएगी, भारत के हर जगह मिल जाएगी सस्ती, लेकिन अच्छी चीज ढूंढनी हो तो बहुत मुश्किल काम है। इसलिए यदि आपको अच्छा लगता है, मेरे हमारा पढ़ाया हुआ, हमारे बैच का Vikram HAP Classes का पढ़ाया हुआ समझ में आता है, तो आप जरूर ज्वाइन करिएगा इस चीज को, ठीक है। चलिए भाई, एग्जाम इस बार सितंबर में हो सकता है, आपके लिए 2022 के एग्जाम के लिए आपकी तैयारी करवाई जाएगी।
2022 के एग्जाम की आपको तैयारी करवाई जाएगी और 2021 की तैयारी तो अभी सब चल ही रही है, तो आप इसे ज्वाइन करके जितने भी चैप्टर हो सकते हैं आप उतना ज्वाइन कर सकते हैं। फीस की जानकारी, टाइमिंग की जानकारी आपको बहुत जल्दी मिल जाएगी, सारी जानकारी आपको बहुत जल्दी मिल जाएंगी। बस मैं आप लोगों को आज इंट्रोड्यूस कर रहा हूं कि यस, हमने सीरियसली आपकी बात को लिया है कि हम नीट की बैच स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग अपनी तैयारी कर लो, जिस दिन भी स्टार्ट होगा एकदम युद्ध स्तर पे जुड़ जाओ, इसकी तैयारी करना। पापा को बताओ कि ये क्लास स्टार्ट होने वाली है, बताओ इतना ज्यादा पैसे वसूलना शुरू कर दो, फिर जिस दिन हो स्टार्ट कर देना। चलिए भाई, तो अब सबने अपने दोस्तों को शेयर कर दो, बता दो क्लास स्टार्ट हो चुकी है। हम यहां पर क्लास स्टार्ट करते हैं। पहली क्लास एंजियोस्पर्म के बारे में जानना है। एंजियोस्पर्म का मतलब मैंने लास्ट क्लास में आप लोगों को बताया था, वो पौधे जिनका बीज ढका हुआ रहता है, जिनका बीज बीजावरण से, अंडाशय भित्ति से, फल से ढका हुआ रहता है। लाइट गोल हो गई, कोई बात नहीं, हम लोग अंधेरे में पढ़ लेंगे, ठीक है। तो हमें क्या करना है,
ये बंद करो और इधर है वो वाला चालू करो।
ठीक है, तो कोई बात नहीं, अब स्टार्ट करते हैं यहां पर। तो अपने कहानी को यह बात करते हैं, हमने एंजियोस्पर्म के बारे में पढ़ा था कि सबसे बड़ा ग्रुप है, सबसे बड़ा वर्ग है ये पौधों का, ठीक है। इसमें मुख्य रूप से वो पादप आते हैं, क्या आप लोगों को ये बात याद है? इसके मुख्य दो गुण क्या है? मैं हमेशा बच्चों से कहता हूं कि जब भी कोई चीज पढ़ो तो सबसे पहले उसके बारे में तारीफ में दो तीन शब्द, उसकी शुरुआत कर दो, नींव पढ़ो उसको। ये सबसे बेसिक है क्या? एंजियोस्पर्म आवृत बीजी का मतलब होता क्या है? ढका हुआ बीज। ढका हुआ बीज पहला इसका मतलब होता है। दूसरा, इसके अंदर कैसे पादप आते हैं? पादप आएंगे कौन से ग्रुप? वो आएंगे जिनके पास फल होता है, जिनके पास में अंडाशय पाया जाता है। तीसरी बात, जिनके पास पुष्प पाया जाता है, ये वो पुष्प है, वो प्लांट है जिसमें ये क्लास रहेगा, ठीक है। चलिए, तो यह पादप में सबसे बड़ा वर्ग है। इसके वास स्थान भी बहुत ज्यादा फ्लैक्चुएट है, बहुत ज्यादा अलग-अलग है। अगर हम देखा जाए तो सबसे छोटा एंजियोस्पर्म, इतना ज्यादा छोटा कि अगर आप पानी में हाथ डाल के ऐसे निकालेंगे तो आपके हाथ में करोड़ों ऐसे वुल्फिया आ जाएगा। तो ये इतना छोटा है। सबसे छोटा सूक्ष्मदर्शी वुल्फिया और से लेकर सबसे बड़ा, रोड के किनारे आपने ऐसा जान पेड़ बहुत देखा होगा, इसका नाम है यूकेलिप्टस तक हो सकता है। इसे हम, ये बीज है, बीज के ऊपर आवरण पाया जाता है। इस बीज के आधार पर हम इसे दो भागों में बांटते हैं। पहला भाग होता है द्विबीजपत्री और दूसरा होता है एक बीजपत्री। उस आवरण के अंदर, उस आवरण के अंदर, ठीक है, ये बात याद रखना, उस आवरण के अंदर जो बीज पत्र है, अंदर जो फल है, बीज का फल अंदर, बीज के अंदर जो स्ट्रक्चर है, जैसे चना है, चना आपने देखा होगा ऊपर आवरण हटा दो तो दो फल निकलते हैं, दाल के जैसा दो स्ट्रक्चर निकलता है, तो वो द्विबीजपत्री हो गए। अगर आप गेहूं को देखा होगा तो आप उसे तोड़ेंगे तो दो भागों में बराबर टूटे, ऐसा जरूरी नहीं है, उसे हम एक बीजपत्री कहेंगे। क्या कहते हैं हम उसे?
एक बीजपत्री कहेंगे, ठीक है। ये बात ध्यान पे रखिएगा, यहां पर द्विबीजपत्री और एक बीजपत्री। मैं सभी अपने प्यारे बच्चों से कहना चाहता हूं, आप लोगों में से जो बच्चे मुझे कंटिन्यू ज्वाइन करते हैं, नए नए बच्चे आके बहुत सारे सवाल, टाइम कितने बजे होता है, कौन सी क्लास चल रही है, कौन सा चैप्टर चल रहा है, प्यारे बच्चों आप लोग बताया करो, आप मेरे एम्बेसडर हो, आप लोग ही मेरा नाम वहां पर बत-, बना सकते हो, आप लोग ही मेरे एम्बेसडर हो यहां पर लोगों तक बात पहुंचाने की मेरी। तो इसलिए आप लोग ही अपने दोस्तों को शेयर करते हो, आप लोग ही अपने बाकी जो फ्रेंड जो आ रहे हैं यहां पर उनको सही सही जानकारी भी आप लोग देते हो, तो इसलिए सभी बच्चे उसको दे दिया करो, ठीक है। जो भी जानकारी मांग रहे हैं टाइमिंग का वगैरह वगैरह का, ये सब टाइमिंग मैं जानकारी दूंगा तो बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है। ये जो नीट की बैच अभी चल रही है, अभी हम जो पढ़ रहे हैं, ये 2021 के लिए आपके लिए बहुत जरूरी है, आप पढ़ते रहिए। जो 2022 की बैच है वो आप ज्वाइन करके पेड कोर्स की तरफ में आइए, 2022 की आपको तैयारी कराई जाएगी। चलिए भाई तो स्टार्ट करते हैं। बीएससी के बारे में अभी तक तो कुछ सोच नहीं रखा है, हम सोचते हैं उसके विषय पे भी कुछ बात करते हैं। बीएससी के बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है कि हम बीएससी के विषय पे क्या काम करेंगे, ठीक है। हाँ कोई बात नहीं, तो अभी जो आप पढ़ रहे हैं नीट के बारे में सोचो भाई, बीएससी के बारे में नहीं, नीट डॉक्टर बनने की सोचो यहां पर कि ऐसा कुछ प्रोफेशनल, ऐसा कुछ एजुकेशन करो जिससे आप लोगों को कुछ बनने में मेहनत हो। एजुकेशनल जो है, अकेडमिक्स जो है आप लोगों को करना है तो बेहतर लगेगा, ये आप लोगों को एक स्कोप देगा, बेहतर स्कोप मिलेगा, नीट के बारे में सोचिए, ठीक है। कोई बात नहीं, चलिए कोई समस्या नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं भाई। पहला स्टार्ट होगा द्विबीजपत्री से, ठीक है। द्विबीजपत्री पादप क्या होते हैं भाई? तो द्विबीजपत्री को पहचाना कैसे जाएगा? शब्द ही अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहा है, बीज पत्र। प्रीवियस डायग्राम में ही मैंने आपको बीज पत्र पढ़ा दिया है। बीज पत्र जो होता है वो क्या है? बीज के अंदर का स्ट्रक्चर जिसे बीज पत्र कहा जाता है। किसी किसी के पास में दो हैं, अगर किसी ने नहीं देखा है तो कभी आपने चना की दाल देखी होगी, उसके दो कोने जो है दो बीज पत्र हैं। चना का स्ट्रक्चर अगर आप कभी ऊपर से उसका आवरण हटाएंगे तो अंदर पाएंगे दो फल, फलक ऐसे पाए जाते हैं, द्विबीजपत्री है। गेहूं, मक्का एक बीजपत्री होता है। तो द्विबीजपत्री की पहचान कैसे की जाएगी? द्विबीजपत्री की पहचान ऐसे की जाएगी, इसमें दो बीजपत्र हुआ होगा, इनमें दो बीजपत्र होगा। बीजपत्र फल जो है दो बीजपत्री, सेम आपने देखा होगा। दुनिया की जितनी भी दालें हैं, सोयाबीन है, मूंग है, अरहर है, सब के सब द्विबीजपत्री होते हैं। इनकी पत्तियों के बारे में अगर हम देखेंगे तो इनकी पत्तियां जालिकावत रूपी सिरा विन्यास होगा। जालिकावत रूपी सिरा विन्यास का मतलब क्या है भाई? इसमें जो होता है ऐसा पत्तियां जो होती हैं इनमें वेनलेट्स ऐसा एकदम एकदम ऐसा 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 प्रेजेंट होगा, बहुत ज्यादा शाखा शाखा पाई जाएंगी ऐसा करके, इसे जालिकावत सिरा विन्यास कहते हैं। पुष्प जो होते हैं इनके पास में हो सकता है, यह है जालिकावत सिरा विन्यास, आपने देखा होगा कि कितना एकदम जाली पाई, पाई जाएंगी। पुष्प जो होते हैं उनके पास में ऐसा पांच चार पुष्प ये पंखुड़ियां पाई जाएंगी या तो पांच पंखुड़ियां पाई जाएंगी। तो चार पंखुड़ी है तो उसे अपन चतुष्टयी, पांच पंखुड़ी है तो पंचतयी कहते हैं। पुष्प में प्रत्येक चक्र में पांच से छह सदस्य होते हैं, इस आधार पर हम इसे समझेंगे। एक द्विबीजपत्री पादप बीज है, मान लीजिए बीज है किसी चीज का, ठीक है, ये दो बढ़ता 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 ऐसे पौधे का निर्माण करता है।
ये है बीज द्विबीजपत्री। आप पूछा जाएगा एक बीजपत्री पादप के बारे में, तो जब आप एक बीजपत्री मींस मोनोकॉटिलेडनस के बारे में बात करेंगे तो क्या होगा? मोनोकॉटिलेडनस के बारे में बात करेंगे तो इनमें केवल एक बीजपत्र मतलब केवल एक मोनोकॉटिलेडनस ही होता है। कॉटिलेडन मतलब बीजपत्र, only one monocotyledonous have in in monocotyledonous plant, मतलब मोनोकॉटिलेडनस के अंदर केवल और केवल एक बीजपत्र होता है। मटर, सॉरी, मटर को आप फोड़ेंगे तो दो भागों में टूटता है, लेकिन कभी भी मक्के को तोड़ेंगे तो बराबर दो भाग में नहीं टूटेगा, गेहूं को तोड़ेंगे तो बराबर दो भागों में नहीं टूटेगा। इसका एग्जाम्पल ये मक्के का डायग्राम आपको दिख रहा है। अच्छा, एक बीजपत्री में अगर जालिकावत सिरा विन्यास है तो इनके पास में जो है समानांतर सिरा विन्यास है। आपने देखा होगा गन्ने का या चाहे आप इसका मक्के का पौधा मतलब पत्ती उठाएँगे तो उनकी जो लाइनें हैं, मतलब जो पत्तियाँ हैं वैसी लाइन लाइन रहती हैं। इन पत्तियों को कहा जाता है कि यह जो है समानांतर पैरेलल वेनेशन है वो। इससे पहले वाले में जो वेनेशन था वो रेटिकुलेटेड, मतलब ऐसा ब्रांच बना हुआ था, पूरा शाखाएँ बनी हुई थी, बट यहाँ पर ये जो शाखाएँ बनी हुई हैं वो लाइन लाइन से लाइन लाइन से जुड़ी हुई है। दैट्स वाई पैरेलल वेनेशन कहा जाता है, मींस समानांतर सिरा विन्यास कहा जाता है। आवाज आ रही है मेरी? आप बताइए, आप लोग कोई जितने विद्यार्थी हैं, क्या कोई द्विबीजपत्री और बीजपत्री का एग्जाम्पल जानते हैं? कमेंट करके फटाफट बताइए कि कौन सा एग्जाम्पल है जो द्विबीजपत्री का है और कौन सा एग्जाम्पल एक बीजपत्री का है। एक एक एग्जाम्पल सभी बच्चों से मुझे चाहिए, अभी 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 के अभी तुरंत बताओ। अगला जवाब, इनमें क्या होता है, पुष्प जो है त्रिटयी है, तीन पुंकेसर इनके तो सॉरी तीन जो है इनके पास में ऐसा पंखुड़ी पाई जाती है, मींस बाह्य दल पाया जाता है, दल पाया जाता है। प्रत्येक पुष्प के चक्र में तीन उपांग होना आवश्यक है। एक बीज पत्रियों का विशेष अभिलक्षण यही पार्ट है। तो आपसे अभी नॉर्मली पूछ दिया जाए, इसका पूरी तरह से डिटेल मैं बाद में पढ़ाऊँगा। अभी जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये बात बता रहा हूँ कि प्लांट है क्या, प्लांट है क्या भाई। तो जल्दी जल्दी बात बताए हैं यहाँ पर कि ये दोनों पोर्शन क्या है, द्विबीजपत्री और एक बीजपत्री में मुख्य एग्जाम्पल क्या है। द्विबीजपत्री जो है भाई वो है चना मटर, जो दो बीजपत्र होते हैं, इनकी पत्तियाँ जो हैं वो उनमें जालिका पाई जाती हैं, रेटिकुलेटेड विन्यास पाया जाएगा। आफ्टर that जब हम पढ़ेंगे किसके बारे में, हम पढ़ेंगे एक बीजपत्री के बारे में, तो इनमें एक बीजपत्र पाया जाएगा। दूसरी बात, इनका जो एग्जाम्पल है वो आपको दिख रहा है मक्का। उसके बाद एग्जाम्पल के तौर पर जब हम बात करेंगे तो पत्ती जो होती है पैरेलल वेनेशन आता है। तो दोनों को कंपेयर करो, दोनों को एक दूसरे से तुलना करो और उसके बाद पढ़ने की कोशिश करो, आपके लिए यह काम बहुत आसान हो जाएगा। कुछ ऐसा करो कि यहाँ पर आपको आसान लगने लग जाए, मजा आ जाए पढ़ने में। कुछ ऐसा एग्जाम्पल बनाओ, कुछ ऐसा बेहतरीन तरीके से पढ़ो। चलो भाई, तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब एक पुंकेसर है, मान लो, जैसे मान लिया एक पुष्पीय पादप है। एंजियोस्पर्म का कैरेक्टरिस्टिक फीचर मींस मुख्य लक्षण क्या होता है? तो what is the most characteristic feature of angiosperm? Angiosperm का मुख्य लक्षण क्या है? पुष्पीय पादप, पुष्प पाया जाएगा।
और किसी एग्जाम्पल में नो एनीमोर, किसी के पास में पुष्प नहीं है, ना जिम्नोस्पर्म के पास, ना टेरिडोफाइटा के पास, ना ब्रायोफाइटा के पास, ना शैवाल के पास में, ना एल्गी के पास में, चारों के पास में नहीं है सिवाय एंजियोस्पर्म को छोड़कर। तो एंजियोस्पर्म के जो पुष्प पाए जाते हैं उनमें कौन-कौन सा स्ट्रक्चर है, एक पुष्प अपने साथ क्या-क्या संरचना रखती है। आपने कभी अगर एक पुष्प देखा होगा कभी भी तो आपको पता है कुछ ऐसा नीचे हरा हुआ दिखाई देगा, कुछ बीच का भाग, कुछ उसमें डंठल जैसा, कुछ ऐसा पंखुड़ी रंग जैसा दिखाई देगा। ये सब क्या है, ये सब क्यों है, पुष्प में कितने भाग पाए जाते हैं और उनका क्या काम है, आज मैं आपको यह बात बताता हूं। पुष्प के अगर देखा जाए तो पुष्प में एक नर लैंगिक अंग है, पुष्प में एक नर लैंगिक अंग है जिसे हम पुंकेसर कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर देखा जाए तो मान लो इस पुष्प को देखते हैं, ये पुष्प के अंदर जो है ये वाला जो भाग है इसे कहते हैं सेपल, हिंदी में कहा जाता है इसे बाह्यदल। आपने कभी भी कोई पौधा देखा होगा, गुलाब तो बिल्कुल ही देखा होगा, जरूर किसी ना किसी को दिया भी होगा, तो ये जो मतलब खरीदा तो होगा ही होगा। तो ये जो बाह्यदल है, गुलाब की जो नीचे का हरा हरा पोर्शन रहता है, ग्रीन पोर्शन डंठल से जुड़ा हुआ, वो है आपका बाह्यदल। उसके ऊपर जो रेड रेड करके पोर्शन रहता है वो सब रेड पोर्शन, ये जो यहां पर दिखाई दे रहा है पीला, ये मान लो कनेर का पौधा है, ये कनेर का पौधा है, तो इस पोर्शन को हम कहते हैं दल और इंग्लिश में कहा जाता है इसे पेटल्स। तो व्हाट इज सेपल, बाह्यदल मींस होता है sepal and what is petal, दल का मतलब होता है पेटल्स। समझ में आई मेरी बात? तो किसी भी कनेर का पौधा आपने देखा होगा, नीचे हरे कलर का ऐसा ऐसा लगेगा, उसको सेट करके रखा है उसने, वो है दल। उसके बाह्य दल, सॉरी, उसके ऊपर जो पीला पीला स्ट्रक्चर दिखाई देगा वो है बाह्य दल पुंज, सॉरी दल पुंज मींस पेटल्स। इसके बाद उसके अंदर की संरचना यहां पर एक ऐसी निकली हुई रहेगी और ये वाला भाग जैसा दिखाई देगा, इसे हम कहेंगे पुंकेसर। ये जो पुंकेसर है मींस इसे हिंदी में कहते हैं, इसे इंग्लिश में कहते हैं स्टामेन। ये जो स्टामेन है ये क्या करता है, ये नर जनन अंग है। आपसे पूछ दिया जाए, बच्चे लोग सभी मुझे बताएंगे कि पुष्प में नर जनन अंग का क्या नाम है। पुष्प में नर जनन अंग का नाम जो होता है ये आंसर होगा क्या, पुंकेसर मींस स्टामेन आंसर है इसका। फिर आपसे पूछा जाएगा बीच में स्ट्रक्चर ये जो दिखाई दे रहा है ये है मादा जनन अंग भाग और इसे हम कहते हैं अंडज मींस गायनोशियम, मतलब इसे हम नॉर्मल स्त्री केसर कहेंगे। तो पुंकेसर ये है पुंकेसर, इसे अंदर लघु बीजाणु पर्ण में पाया जाएगा और ये जो है अंदर जो रहेगा वो होगा बाकी जो हमें स्त्री केसर। अब इस पुंकेसर के अंदर क्या-क्या पाया जाएगा, एक पुंकेसर को देखें तो हमें क्या-क्या दिखाई देगा। पुंकेसर के अंदर हमें दिखाई देता है कि सबसे पहले ऊपर एक ऐसा डंठल जैसा रहता है और नीचे एक डंडी। नीचे जो डंडी है उसे हम कहते हैं तंतु, मींस होता है उसका फिलामेंट, उसके अंदर क्या होता है फिलामेंट। और उसके ऊपर वाला भाग ये जो दिखाई दे रहा है इसे हम कहते हैं एंथर। एंथर का मतलब होता है पराग कोश।
ठीक है, इस परागकोश के अंदर परागकण होते हैं। ये जो आपको dot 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 दिखाई दे रहा है ना, ये सब के सब परागकण हैं। यही परागकण को भौरा लेकर जाता है फीमेल के पास में और उसके बाद भौरा खिलाता है फूल, जिसे ले जाता है राजकुमार। समझ में आ रही मेरी बात? तो ये वही फूल को खिलाने वाला परागकण है। जब ये मादा के पास में पहुंचेगा, फीमेल के पास में पहुंचेगा, तब होगा pollination and after that development of fool, development of flower होगा। तो मुझे उम्मीद है आप इसे बहुत क्लियर तरीके से समझ पा रहे होंगे, क्रिस्टल क्लियर समझ पा रहे होंगे, मुझे ऐसी उम्मीद है। तो ध्यान रखिएगा इस बात को भाई थोड़ा थोड़ा। अब शुरू करते हैं पुंकेसर के बारे में जानना। क्या है भाई? पुंकेसर नर जनन अंग, लैंगिक अंग है। इस पे दो भाग हैं, एक डंडा और एक चोटी का भाग। पुंकेसर में एक पतला तंतु होता है। तंतु मींस what? Filament. तंतु क्या है भाई? ये जो डंडल दिखाई दे रहा है ये है तंतु, ये है फिलामेंट। उसके बाद ऊपर का स्ट्रक्चर ये है एंथर, मींस पराग कोश। ये क्या है? पराग कोश है, मतलब एंथर है, तो पराग कोश होता है। पराग कोश के अंदर क्या है? पराग कोश के अंदर जो है पराग मात्र कोशिका है, पॉलन मदर सेल है, पॉलन मदर सेल है। ये अर्धसूत्री विभाजन करेगी और अर्धसूत्री, क्यों अर्धसूत्री भाई? सभी विद्यार्थी जानते हैं पॉलन मदर सेल द्विगुणित होती है। एंजियोस्पर्म का मुख्य संरचना द्विगुणित होती है, ये स्पोरोफाइटिक है। आफ्टर that ये अर्धसूत्री विभाजन करेंगे, मियोसिस करेंगे और ये कन्वर्ट हो जाएंगे किसमें? अर्धसूत्री विभाजन करने के बाद, मियोसिस करने के बाद ये कन्वर्ट हो जाएंगे किसमें? पराग कण में। तो आपसे पूछ दिया जाए कि पराग कण का निर्माण कहां होता है, आप कहेंगे पराग कोश में होता है। किस विधि से होता है? आप कहेंगे अर्धसूत्री विभाजन से होता है। कौन सी कोशिका करती है? पराग मात्र कोशिका करती है। पराग मात्र कोशिका क्यों कहा उसे हमने? क्योंकि वो पराग कण को बाद में बनाएगी, तो बाद में बनाने वाली कोशिका को हमने मातृ कोशिका कह दिया। भाई साहब समझ आ रही है मेरी बात? तो ये अर्धसूत्री विभाजन। सभी विद्यार्थी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि अर्धसूत्री विभाजन में गुणसूत्रों की संख्या क्या हो जाती है, आधी होती है कि नहीं? तो गुणसूत्रों की संख्या बताना है भाई, आधी होगी नहीं। ये है द्विगुणित, तो ये क्या हो जाएगा? अगुणित। कमेंट सेक्शन में मुझे आपका आंसर चाहिए, क्या ये बात सही है, यस और नो? क्या पीएमसी पॉलन मदर सेल जो द्विगुणित है, जो स्पोरोफाइटिक है, अर्धसूत्री विभाजन करेगी, मींस अपने गुणसूत्र की संख्या को आधा कर देगी। गुणसूत्र की संख्या को आधा करना बहुत जरूरी है भाई। अगर आधा परागकण रहेगा, आधा मादा युग्मक युग्मकोद्भिद रहेगा, दोनों मिलेंगे तब जाकर द्विगुणित बनेगा और पौधा द्विगुणित हो जाएगा। तो इसलिए यह बात ध्यान रखिएगा, पीएमसी जो है वो द्विगुणित जो है वो आधी हो गई। तो परागकण का मान लो पूछ दिया जाए कि परागकण अगुणित है कि द्विगुणित है, क्या बात कहेंगे भाई आप लोग?
परागकण अगुणित है कि द्विगुणित है, आपको बताना है। पॉलन मदर सेल भाई पराग मात्र कोशिका। देखो भाई, शुरू से पौधा पुष्प जो है ना हमेशा से बड़ा पैदा होता नहीं है, पहले छोटा रहता है, तो उसके अंदर इतने परागकण नहीं रहेंगे, परागकण को बढ़ना पड़ेगा। तो इसके अंदर एक कोशिका, जैसे हम बचपन से पैदा होते हैं ना तो स्पर्म डेवलपमेंट नहीं होता हमारे अंदर, ओवा नहीं बनने लग जाता, हम बढ़ते जाते हैं। तो हमारे टेस्टिस के अंदर, वृषण के अंदर भी वैसे ही कुछ कोशिकाएं हैं, मातृ कोशिका जैसी, जिसे शुक्राणु मातृ कोशिका कह दो मान लो, ठीक है, स्पोरो, स्पर्मेटोगोनिया कहते हैं उसे। वो जो है जब विभाजन करना शुरू करती है तब जाकर स्पर्म या शुक्राणु बनता है। उसी तरह यहां पर भी मातृ कोशिका है और वो भी आगे जाकर डेवलपमेंट जरूरी होगा, ठीक है, इस तरह से समझना। और आगे जाकर यही परिपक्व कर कर परागकण बना देगा। परागकण जो है आगे जाकर फिर नर युग्मकोद्भिद बनेगा। मेरी बात को सुनिएगा ध्यान से, यह नर युग्मकोद्भिद है, नर युग्मक नहीं। युग्मक तो गैमेट्स होते हैं, ये अभी युग्मकोद्भिद है, ये अभी जाएगा फिर वहां जाकर विभाजन करेगा, तब जाकर युग्मक का निर्माण होगा। परागकण अभी क्या है? युग्मकोद्भिद। नीट के बच्चे पूरे फोकस करके मेरी बात को सुनेंगे इस बात को। पराग मात्र कोशिका द्विगुणित है, परागकण अगुणित है। कौन सा विभाजन किया? अर्धसूत्री विभाजन किया, मींस मियोसिस विभाजन किया। कहां हो रही है यह कोशिका? पराग कोश में हो रही है। पराग कोश के साथ और क्या है? नीचे तंतु लगा हुआ है। इन सबको हम क्या कहते हैं? पुंकेसर कहते हैं। क्या कहते हैं? पुंकेसर मींस स्टामेन कहते हैं। यह सवाल जो मैंने अभी आपसे जवाब किया है, इन पॉइंट को इतनी सुंदरता से लिखो अपनी कॉपी में कि दिमाग में छप जाए बच्चा लोग, ये बात याद रखिएगा। सबसे आखिरी सवाल, परागकण क्या है? परागकण जो है मेल गैमेटोफाइट है, मेल नर युग्मकोद्भिद है, नॉट युग्मक। जिन विद्यार्थियों को यह बात याद हो जाएगी वो नीट के करीब पहुंचते जाएंगे। नीट के लिए जरूरी है भाई साहब, नीट के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, इसलिए बिल्कुल ध्यान से समझिए और पढ़िए इसके बारे में। अगली कहानी की तरफ में पढ़ते हैं। नर पढ़ लिया, मादा की तरफ में आइए। मादा जनन अंग क्या है? तो पहले मैं अपना शॉर्टकट समझा देता हूं। मादा जनन अंग को आप देखेंगे तो सबसे सेंटर पे रहता है और कुछ ऐसा स्ट्रक्चर ये बनाकर रखता है, कोई परेशानी की बात नहीं है, बहुत अच्छी बात है। इसका सबसे ऊपर वाला भाग जो है इसे हम कहते हैं वर्तिकाग्र। वर्तिकाग्र को इंग्लिश में कहा जाता है स्टिग्मा। ये वो भाग होता है जब परागकण उड़ के आता है ना हवा से, तो यहीं पर चिपकता है। यही वो भाग है जहां पर चिपकता है। भौरा वहां से परागकण लाएगा, लाएगा किसके पास? स्टिग्मा के पास। किसके पास? स्टिग्मा के पास। दूसरा स्ट्रक्चर यहां पर होता है, इसे हम कहते हैं स्टाइल और हिंदी में इसे कहते हैं वर्तिका।
इसका मतलब क्या है भाई? इसका मतलब यह है कि जब परागकण यहां पर पहुंच जाएगा तो आगे बढ़ने के लिए एक रास्ते की जरूरत पड़ेगी और वो होगा स्टाइल, वर्तिका। मतलब यहां से यहां पहुंचना है ना भाई, सबसे नीचे वाला भाग यह है आपका अंडाशय और इसी भाग के अंदर रहता है बीजांड। बीजांड क्या है? मादा युग्मकोद्भिद। बीजांड क्या है? ओव्यूल क्या है? मादा युग्मकोद्भिद इसके अंदर रहता है और ये वहां तक पहुंचना चाहिए। जब ये यहां तक पहुंचेगा तब जाकर निषेचन होगा और निषेचन के बाद कहानी होगी। तो मैं सभी विद्यार्थियों से पूछना चाहता हूं, ये बातें क्लियर रहेंगी कि नहीं भाई? और ये सब ट्वेल्थ में आप लोगों को और आसानी से समझ में आएगा। अभी से पढ़ लो भाई, ट्वेल्थ में मजा आ जाएगा। नीट के विद्यार्थियों से पूछ के देखो, ट्वेल्थ में जब पढ़ते हैं तो दिमाग घूम के एकदम दिमाग का दही हो जाता है। इसलिए इसको अभी से पढ़ लो, अभी से समझ लो, थोड़ा सा पढ़ो, अच्छा पढ़ो, मजेदार पढ़ो। फिर उसके बाद जब आप ट्वेल्थ में जाओगे तो ये सब चीजें लगेंगी, यस मैंने कुछ पढ़ा है। इलेवेंथ के बच्चों के साथ सबसे बड़ी परेशानी ये रहती है कि बच्चे हमेशा इनके साथ यही समस्या, हमने तो पढ़ा ही नहीं है, हमने तो सीखा ही नहीं है, हम तो जानते ही नहीं है, हमने तो किसी ने पढ़ाया ही नहीं है। तो ये सवालों का जवाब अब नहीं है भाई, ये समय नहीं रह गया किसी और को दोष देने का, ये समय है अपने आप को प्रूव करने का। चाहे आपके पास कोई परिस्थिति ना रहे, क्योंकि आपके पास तो टीचर आपके द्वार में खड़ा है भाई, घर घर में आपके रूम के अंदर खड़ा है टीचर आपको पढ़ाने के लिए, समझ लो आपके मोबाइल के अंदर है। अगर पढ़ सकते हो तब तो फिर मजा आ जाएगा, और नहीं पढ़े तो फिर जीवन भर एक्सक्यूज देते रहना कि मैंने ये नहीं किया, मेरे घर में लाइट नहीं थी, मेरे घर में पंखा नहीं था, मेरे घर में धूल नहीं उड़ रही थी, इस चक्कर में मैंने नीट नहीं निकाला। तो इसलिए अगर पढ़ना है, समझना है तो अभी से स्टार्ट कर दो। इलेवेंथ के बच्चों, मैं बता रहा हूं भाई, ट्वेल्थ पढ़ना, ट्वेल्थ तक बच्चा वैसे ही सिंसियर हो जाता है। नीट निकालना है, इलेवेंथ सबसे पहले पढ़ो, आधार यही है, बेस यही है। इलेवेंथ को जिस बच्चे ने अच्छे से पढ़ लिया उसने ट्वेल्थ पढ़ लिया। मैं देखता हूं हमेशा इलेवेंथ में एकदम भीड़ कम रहेगी, ट्वेल्थ में देखो भीड़ ज्यादा रहती। क्यों रहती है ऐसा? क्योंकि इलेवेंथ में बच्चे पढ़े ही नहीं है। एक साल में ज्ञान आ जाता है कि भाई पढ़ लो, ट्वेल्थ में जाके दिमाग खुलता है जाकर, तो फिर ट्वेल्थ में पढ़ते हैं। फिर बच्चों का परेशानी ये होता है कि ट्वेल्थ पढ़ने के बाद फिर इलेवेंथ पढ़ते हैं, तब जाके नीट निकलता है। तो भाई जब इलेवेंथ ही पढ़ना है तो इलेवेंथ में पढ़ लो ना, जब ट्वेल्थ ही पढ़ना है तो ट्वेल्थ में पढ़ लो, साथ में तो पढ़ लो, ट्वेल्थ क्रॉस किए नीट डायरेक्ट, नीट डायरेक्ट लग जाएगा। तो इसलिए यहां पर इलेवेंथ को अच्छे से पढ़ो, ध्यान लगाओ, सभी बच्चों को बोल रहा हूं फोकस करो पढ़ाई में। अब वो समय गया कि ट्वेल्थ बोर्ड आएगा तो पढ़ेंगे, इलेवेंथ आसानी से ऐसे निकल जाएगा। समय नहीं है भाई, ये इलेवेंथ ट्वेल्थ क्रॉस करने के लिए नहीं पढ़ा रहा हूं मैं, मैं पढ़ा रहा हूं आपके एम्बिशन, आपको सक्सेसफुल बनाने के लिए, मींस नीट के लिए, ठीक है। Biology के बच्चे के भाई सपने में भी नीट आना चाहिए, सपने में, भोजन में नीट जाए, पसीना भी नीट वाला ही निकलना चाहिए, कपड़े में भी नीट वाला पहनो, पूरा टोटल नीट। सुबह उठना, सोना, खाना पीना, सब दिनचर्या में नीट होना चाहिए, तब तो कुछ मतलब है, नहीं तो कोई मतलब नहीं, कोई मतलब नहीं पढ़ाई वढ़ाई करने का। अगर किसी को अपने कार्य से, अपने मतलब जो भी फ्यूचर आप चाहते हैं उसमें पैशन नहीं है तो फिर पढ़ाई नहीं हो सकती, फिर वो पढ़ने का मतलब ही नहीं है, तो छोड़ दो, फिर जाके फिर पेट्रोल पंप में कहीं भी, भी कहाँ पे कुछ भी काम कर सकते हो, वो सब अच्छी चीज है। लेकिन अगर डॉक्टर बनना है, मेहनत लगेगी भाई, पढ़ना पड़ेगा, इलेवेंथ पढ़ना पड़ेगा, ट्वेल्थ पढ़ना पड़ेगा, तब जाकर कुछ हो पाएगा। इसलिए कह रहा हूं नीट की बैच ज्वाइन कर लेना, समझे? चलो स्टार्ट करते हैं अगला पार्ट। अब हम फीमेल के बारे में जानना चाहते हैं। फीमेल में मादा जनन अंग जो है उसे हम स्त्री केसर कहते हैं, अंडप कहते हैं, या तो कहा जाए तो हम इसे कहेंगे यहां पर कार्पल्स, इंग्लिश में कहा जाता है कार्पल्स, या कह सकते हैं इसको जैसे कार्पल्स ही कहते हैं इसे नॉर्मल, ठीक है, ठीक है, पिस्टल भी कहते हैं, कार्पल एंड पिस्टल, कार्पल और क्या कहते हैं इसे, पिस्टल, इंग्लिश में कार्पल पिस्टल कहते हैं और हिंदी में स्त्री केसर कहा जाता है। क्या क्या बात होता है भाई इसमें, इसके अंदर क्या क्या होता है? स्त्री केसर में जो है सबसे नीचे आधार में होता है अंडाशय, आधार में फूला होता है अंडाशय, पतली सी पतली नलिका होती है, नाम होता है उसका वर्तिका, मींस स्टाइल, अंडाशय मींस ओवरी, और सबसे ऊपर में एक ऐसा प्लेटफॉर्म जैसा बना हुआ रहेगा, शीर्ष पर रहेगा वर्तिकाग्र। अंडाशय के अंदर एक ओव्यूल रहेगा, याद रखिएगा बच्चे, ओव्यूल जो है ये होता है मादा युग्म कोद्भिद, इसका मतलब होगा कि ये फीमेल गैमेटोफाइटिक है। ये क्या है? फीमेल गैमेटोफाइटिक है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। तो यहां पर ओव्यूल अंडे ऐसे प्रेजेंट रहेंगे जिसे हम फीमेल गैमेटोफाइट कहेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम इसको पूरी तरह से डिटेल करेंगे कि ये होता क्या है भाई। नेक्स्ट क्लास में हम इसे डिटेल करेंगे कि ये पूरी तरह से होता क्या वगैरह वगैरह वगैरह, सब कुछ हम इसके बारे में बात करेंगे। अगला सवाल, अब पहुंचते हैं भाई कि अब अंडाशय में होता क्या है। जैसे वहां पर मान लेते हैं कि वहां पर मातृ कोशिका होती है पॉलन की, यहां पर होती है एक गुरु बीजाणु मातृ कोशिका, मतलब थोड़ा सा बड़ा बीजाणु बनाने वाली मातृ कोशिका। मातृ कोशिका यह भी द्विगुणित ही रहती है, यह भी कौन सा विभाजन करेगी, अर्धसूत्री विभाजन करेगी और आगे जाकर एक अगुणित गुरु बीजाणु का निर्माण करेगी, अगुणित गुरु बीजाणु का निर्माण करेगी। इस तरह से ये गुरु बीजाणु चार बनेंगे अभी, और चार में से तीन जो है वो अंडर डेवलपमेंट मर जाएंगे, एक जो है आगे जाकर डेवलपमेंट करेगा और आगे जाकर जो होता है वो भ्रूणकोश नहीं, यहां पर ये याद रखिए, हाँ भ्रूणकोश, एग्जैक्टली भ्रूणकोश जो है जिसे हम बीजांड कहते हैं वो बनाता है। तो आप इस बात को ध्यान पे रखिएगा, आपसे पूछा जाए भ्रूणकोश है क्या, ये रहा भ्रूणकोश, ये जो है मादा युग्मकोद्भिद कहलाता है। क्या कहलाता है? मादा युग्मकोद्भिद कहलाता है। इस तरह से ये फीमेल स्ट्रक्चर है। क्या आप लोग सभी कमेंट करके बताइएगा, क्या कभी आप लोगों ने किसी फ्लावर को देखा है? ऐसा डिसेक्शन सभी किया है? सभी बच्चों से कहना चाहूंगा मैं, आप लोग एक फ्लावर उठाइए, डिसेक्शन करिए और उसके बाद उसको पहचानने की कोशिश करिए कि कौन सा भाग जो है वो नर है, कौन सा भाग मादा है, कौन सा भाग पुंकेसर है, कौन सा भाग स्त्री केसर है, कौन सा भाग सेपल है, कौन सा भाग पेटल है। अगर ऐसा कुछ हो गया तो मजा आ जाएगा भाई, एकदम मजा आ जाएगा। चलिए अगले सवाल की तरफ में बढ़ते हैं। अब होता क्या है भाई, रिप्रोडक्शन है। रिप्रोडक्शन में भ्रूणकोश के अंदर बहुत सारी संरचना होती है, इसी को बीजांड कहा जाता है। भ्रूणकोश के अंदर सात संरचनाएं होती हैं। अब देखो भाई, उसमें चार संरचनाएं थी, चार में से तीन चली गई, चार में से कितनी संरचनाएं चली गई, तीन चली गई, एक बचा। एक ने अपना डिवीजन किया, दो बनाया, दो ने बनाया चार, चार ने बनाया आठ, और आठ में से तीन ऊपर, तीन नीचे और दो बीच में आ गई। तो तीन ऊपर और तीन नीचे, दो बीच में आ गए। उनका नाम बहुत जरूरी है भाई, उनका नाम इंपॉर्टेंट होना बहुत जरूरी है कि एक भ्रूण कोश में कौन-कौन सी संरचनाएं होती हैं, फिर वो कार्यक्रम क्या होता है उनका। तो उसने जब विभाजन शुरू किया तो क्या किया, सबसे पहला स्ट्रक्चर देखो, नीचे की तरफ में तीन संरचनाएं मान लीजिए, जैसे ये बनी हुई है, इसे हम कहते हैं मान लीजिए एंटीपोडल। हम इसे क्या कहते हैं, एंटीपोडल सेल। एंटीपोडल को हम कहते हैं प्रतिव्यासांत कोशिका, ठीक है, इसे हम कहेंगे नहीं प्रतिव्यासांत नहीं, इसे हम लोग कहेंगे नॉर्मल कोशिका जो है वो ऊपर में प्रेजेंट है, समुच्चय जो होगा। ऊपर की तरफ में यहां पर दो कोशिकाएं होंगी, इसे हम कहते हैं यहां पर अंड समुच्चय जो होता है, एक कोशिका दो सहायक कोशिकाएं, दो क्या है, सहायक कोशिका। ये जो है प्रतिव्यासांत कोशिका है, ये जो ऊपर में जो है सहायक कोशिका है। सहायक कोशिका के साथ ही साथ यहां पर एक अंड लगा हुआ रहता है और दो कोशिकाएं यहां पर रहेंगी, जिसे हम कहेंगे यहां पर कि द्विगुणित केंद्रक बनेगा। डायग्राम को ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश करिए कि बीच की जो दो कोशिकाएं हैं, इन दो कोशिकाओं को हम कहते हैं द्विगुणित कोशिका, द्विगुणित केंद्रक कहा जाता है इसे। अब ये द्विगुणित केंद्रक क्या है, ऊपर की तरफ की तीन कोशिका, इसे इंग्लिश में कहा जाता है सेनर्जिड, और सेनर्जिड के अलावा जो इसे हम कहेंगे सहायक कोशिका, क्या कहेंगे, सहायक कोशिका कहेंगे। साथ में यहां पर एक एग प्रेजेंट रहेगा, इसे हम एग कहेंगे। नीचे की तीन कोशिकाओं को एंटीपोडल कहा जाएगा। कुछ इस तरह से पूरा कॉन्सेप्ट बनेगा और चीजें आपको समझ में आनी चाहिए। चलिए भाई अगला पार्ट बनते हैं। अब क्या हुआ, परागकण और इसका मिलन कैसे होगा, ये दोनों दूर दूर हैं, इनका मिलन कैसे होगा। सभी बच्चों को यह बात याद हो गई कि नहीं हो गई भाई, मैं बता रहा हूं बार बार इसको आपको पढ़ना चाहिए कि इन आठ कोशिकाओं में क्या-क्या होता है। दो कोशिकाएं सहायक कोशिकाएं, एक कोशिका अंड कोशिका है, बीच की दो कोशिका द्विगुणित केंद्रक है और नीचे की तीन कोशिकाएं एंटीपोडल हैं। मतलब ये आठ कोशिकाओं का नाम याद रखो और समझ में आना चाहिए।
चलिए अगले सवाल की तरफ में, भाई मिलना कैसे है, मिलन कैसे होगा इनका, ये मिलते कैसे हैं? तो अगला सवाल, परागकण दूसरी जगह है, परागकोश या मतलब जो दूसरा स्ट्रक्चर है, स्त्री वाला दूसरा भाग है, नर को मादा से मिलना है जरूरी, बहुत जरूरी है। अब ये मिलेगा कैसे? परागकण जो है परागकोश से निकला, चलो भाई निकल जाते हैं, पहले निकलना पड़ेगा, कहीं पहुँचने के लिए कहीं पर निकलना पड़ेगा, तो निकल गए भाई। निकलने के बाद हो सकता है हवा से जाए, हो सकता है भौरा लेकर जाए, हो सकता है आप लेकर जाइए, कोई भी लेकर जाए, लेकिन किसी ना किसी कारण से वो वहाँ से निकलेगा जरूर। निकल गया भाई, स्त्री केसर तक पहुँचा, वर्तिकाग्र तक पहुँच गया, ऊपर तक। ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, बहुत जरूरी पार्ट पढ़ा रहा हूँ, मिलन पढ़ा रहा हूँ नर मादा का। यहां पर नर और मादा का मिलन हुआ तो हुआ कैसे, पुष्प आखिर खिला तो खिला कैसे, पुष्प को खिलने के लिए कौन जिम्मेदार है। ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, वेरी एक्सक्लूसिव आज आपको बता रहा हूं, सीक्रेट प्लान है ये। मादा जो है नर के इंतजार में है, नर जो है हवा से तैरते हुए, पानी से घूमते हुए, कभी कीड़ों मकोड़े के साथ चिपक के यहां तक पहुँच गया, वर्तिकाग्र तक पहुँच गया। वर्तिकाग्र में पहुँचने के बाद वर्तिका से होते हुए अंडाशय पे पहुंचेगा। कहां पर पहुंचेगा? अंडाशय पे। अंडाशय में जब वो पहुँचा, इस प्रकार के स्थानांतरण को परागकण कहते हैं, मींस इसे कहा जाता है पॉलिनेशन। परागण हो गया। परागण करने के बाद वो आगे जाकर पराग नली बनाएगा। क्या बनाएगा? पराग नली, ताकि वो अंदर एंट्री कर सके। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि ये आपका अंडाशय है और ये सॉरी ये वर्तिकाग्र अंडाशय है, तो भाई साहब ये वहाँ पर पहुँचा और उसके बाद यहाँ पर पराग नलिका का ऐसा निर्माण करेगा ताकि अंदर तक ट्रांसफर किया जाए। इस ट्रांसफर को सिफोनोगैमी कहते हैं। क्या कहा जाता है? सिफोनोगैमी कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला विषय, पराग नलिका के सहायता से बीजांड तक पहुँचती है। बीजांड तक पहुँचने के बाद अब क्या होगा? बीजांड तक पहुँचने के बाद अब उसके पास दो नर युग्मक हो गए। परागकण विभाजित हुआ और पराग नलिका के अंदर ही इसके पास में दो नर युग्मक हो गए। क्या युग्मक हुआ? दो नर युग्मक हो गए। अब क्या करते हैं भाई, जब दो नर युग्मक हुआ तो एक जो है अंडकोशिका से मिला और एक मिला द्विगुणित केंद्रक से। जो मिला अंडकोशिका से वो बना जायगोट, और जो मिला द्विगुणित कोशिका से वो भाई साहब वहाँ पर बन गया भ्रूणपोष। कितनी संरचनाएँ बनी? तो एक बना युग्मनज और एक बनता है यहाँ पर भ्रूणपोष। इस तरह से आपका दोहरा निषेचन कंप्लीट हो गया। क्या हुआ? दोहरा निषेचन कंप्लीट हो गया। इस तरह से ये पोर्शन को आपको समझना है। चलिए एक फ्लो चार्ट बनाता हूँ, आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ। मजेदार पार्ट मजेदार तरीके से समझते हैं। अपना धैर्य नहीं खोइएगा भाई, नीट है, आसानी से नहीं निकलेगा, पढ़ना पड़ेगा। देखिए भाई, अब हमारे पास में क्या है? परागकण है, ठीक, डेवलप हो चुका है अर्धसूत्री विभाजन करने के बाद। और यहाँ पर हमारे पास में है भाई भ्रूण कोश।
ठीक, भ्रूणपोष की संरचना याद रखो भाई। मान लीजिए यहां पर ऐसी दो कोशिकाएं हैं जिन्हें हम कहते हैं सहायक कोशिका। क्या कहते हैं? सहायक कोशिका। ध्यान रखिएगा यहां पर नीचे की तरफ में तीन कोशिकाएं हैं, इन्हें हम कहते हैं प्रतिव्यासांत कोशिका, मींस होता है एंटीपोडल सेल। क्या कहते हैं हम इसे? Antipodal cell. और बीच में दो कोशिकाएं होती हैं, इसे हम कहते हैं द्वितीयक ध्रुवीय केंद्रक। द्वितीयक ध्रुवीय केंद्रक मतलब सेकेंडरी पोलार न्यूक्लियाई, केंद्रक कहा जाता है इसे। ठीक, ऊपर में सहायक कोशिका है, सहायक कोशिका के साथ ही साथ यहां पर एक और कोशिका है जिसे हम एग और अंड कोशिका कहते हैं। पराग कोश भाई साहब पहुंचा सबसे पहले वर्तिका के पास। किसके पास? वर्तिकाग्र के पास। वर्तिकाग्र के अंदर पहुंचता है तो देखा कि आगे वर्तिका उसका इंतजार कर रही है, वर्तिका उसका इंतजार किया। वर्तिका के अंदर जाकर उसने बनाया पराग नलिका। क्या बना दिया भाई? पराग नलिका का निर्माण किया। अब ये है क्या, समझो मेरी बात को। ये है भाई साहब हमारा स्टिग्मा और ये है हमारा अंडाशय जिसके अंदर ये संरचना बनी हुई है। ये तीन कोशिकाएं, दो कोशिकाएं यहां पर, ये ऐसा भरा हुआ है। ये परागकण अंदर पहुंचेगा, इसके बाद ये पराग नलिका का निर्माण करेगा। पराग नलिका के अंदर दो गजब की बातें होंगी। यहां पर दो नर युग्मक बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे? नर युग्मक, नंबर वन और ये है नंबर टू। तो अब हम इसका मिलन करवाते हैं। नंबर वन और नंबर टू का मिलन कैसे होगा? नंबर वन नर युग्मक जो है वो नंबर वन है और दूसरा है नर युग्मक नंबर दो। इसका मिलन हमें करवाना है एक तो अंड से और एक तो करवाना है द्वितीयक ध्रुवीय कोशिका से। किससे करवाना है? द्वितीयक ध्रुवीय कोशिका से। मिलन करवा दो भाई फटाफट इनका। जब इनका मिलन करवाएंगे तो भाई साहब नर युग्मक मिलेगा अंड से और दोनों मिलकर बन जाएंगे जायगोट। क्या बनेगा? सभी बच्चे कमेंट में लिखकर बताओ क्या बनेगा। दोनों बनेंगे जाइगोट। मींस क्या कहलाता है? युग्मनज। सभी बच्चों से मुझे एक बात चाहिए, युग्मनज कि ये बताइए युग्मनज द्विगुणित होगा कि अगुणित होगा? फटाफट बताओ मुझे कमेंट में, युग्मनज अगुणित होगा कि द्विगुणित होगा? युग्मनज, नर युग्मक और ध्रुवीय कोशिका, ये दोनों मिलकर बना लिए भाई भ्रूणपोष। क्या बना लिया? भ्रूणपोष बना लिया। अब ये दोनों मिलकर आगे का कार्यक्रम करेंगे। सभी बच्चों से मुझे जवाब चाहिए, वेरी एक्सक्लूसिव, इंटेंशनली, अच्छे से बताओ, फटाफट बताओ क्या सही जवाब होगा।
जल्दी बोलो, फ्लो चार्ट यहां पर क्या होगा भाई? नर युग्मक अंड से मिला, जाइगोट बना, द्विगुणित होगा कि अगुणित होगा? मुझे आप लोगों से आंसर चाहिए। जाइगोट जो है, पवन कुमार ने कहा है द्विगुणित होगा। क्या सभी विद्यार्थियों को यह बात सही लगती है या सुनो? जल्दी बोलो, द्विगुणित होगा कि नहीं होगा? मोस्ट फुल मोटिवेशन, क्या बात है बेटा, तुम चाय पी के मोटिवेशन दे रहे हो लोगों को, पढ़ना छोड़ के तुम मोटिवेशन दे रहे हो चाय पिलाने का, क्या बात है, बहुत बढ़िया, मजा आ गया तुमको देखकर। चलो भाई फटाफट, द्विगुणित क्या होगा? टू एन होगा। अब मजे की बात यह है कि जो नर युग्मक है यह भी अगुणित रहता है, लेकिन जो द्वितीयक ध्रुवीय कोशिका है वो होती है द्विगुणित। फिर कमेंट करके बताओ, इसका अगुणित और इसका द्विगुणित दोनों मिलकर जो भ्रूणपोष बना है वो कितना गुणित होगा? अगुणित, द्विगुणित या त्रिगुणित? आंसर चाहिए मुझे आप लोगों का। अगुणित होगा, द्विगुणित होगा, त्रिगुणित होगा। ये भ्रूणपोष के बारे में बताओ भाई। ठीक है, जायगोट समझ गया, अब उसका बताओ, फटाफट बोलो। अगला पार्ट समझ गया, द्विगुणित है, सभी बच्चे कह रहे हैं, बहुत बढ़िया बात। वो कैसा होगा? जो भ्रूणपोष है वो कैसा होगा, अगुणित या द्विगुणित? फटाफट बोलिए, जल्दी बोलो। नर युग्मक और ध्रुवीय कोशिका दोनों मिल गए, दोनों मिलने के बाद क्या बनाएंगे वो? दोनों मिलने के बाद अगुणित की त्रिगुणित? सब कह रहे हैं द्विगुणित, कुछ कह रहे हैं त्रिगुणित। त्रिगुणित, एग्जैक्टली, एंडोस्पर्म इज त्रिगुणित। ये जो भ्रूणपोष है इसे इंग्लिश में कहा जाता है एंडोस्पर्म, और ये हमेशा त्रिगुणित रहेगा। आपसे पूछा जाएगा अभी से लेकर ट्वेल्थ तक, अभी से लेकर ट्वेल्थ तक पूछा जाएगा आपसे कि बताओ भाई किसके किसके मिलन से बनाइए, किसके किसके मिलन से दोहरा निषेचन क्यों कहा जाता है एंजियोस्पर्म में? एंजियोस्पर्म का दोहरा निषेचन इसलिए क्योंकि ये दो लोग मिले हैं भाई, दैट्स वाई द्विनिषेचन, दोहरा निषेचन, मेरी बात, इसलिए दोहरा निषेचन कहा जाता है। क्या क्या बनता है दोहरा निषेचन से? जायगोट बनता है, किसके मिलन से? नर युग्मक और अंड मतलब मादा युग्मक से बन गया। इसके बाद नर युग्मक दूसरा किससे मिला? द्वितीयक ध्रुवीय कोशिका से। वो कैसी थी? द्विगुणित थी। याद रहेगा नहीं रहेगा? द्वितीयक थी कौन? द्वितीयक ध्रुवीय कोशिका, secondary polar nuclei. Secondary polar nuclei have triploid nucleus, sorry diploid nucleus. वो दोनों फिर नर युग्मक मींस मेल गैमेट के साथ मिलकर वो तीनों बना लिए भ्रूणपोष मींस एंडोस्पर्म, और वो रहेगा त्रिगुणित। क्या रहेगा? त्रिगुणित रहेगा। समझ में आ रही है मेरी बात? मुझे उम्मीद है यह बात बिल्कुल आप लोगों को समझ में आएगी और आप लोगों को बातें भी अच्छा लगेगा। चलिए भाई, तो इतना पोर्शन याद रखिएगा, युग्मक संलयन हुआ है, साथ में त्रिसंलयन हुआ है, इसे याद रखिएगा। इसे युग्मक का संलयन भी हुआ है और त्रिसंलयन भी हुआ है। दैट्स वाई हम इसे कहते हैं द्विनिषेचन, दोहरा निषेचन हम इसे कहते हैं। क्या कहते हैं? दोहरा निषेचन।
अगला पार्ट, द्विनिषेचन एंजियोस्पर्म का अद्वितीय गुण है, यह इसी में केवल होता है, यह हमेशा इसी में होता है, एंजियोस्पर्म में ही सिर्फ दोहरा निषेचन होता है। क्या यह बात याद रहेगा? बत, याद रहेगा। नग्नबीजी बताया था, उसका आंसर, ठीक है, ये बात ध्यान पे रखना, विकसित हो जाता है। और प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक भ्रूणपोष में विकसित हो जाता है। प्राथमिक भ्रूणपोष बाद में जाकर विकसित हो जाएगा, मतलब डेवलप हो जाएगा भ्रूणपोष में, ठीक है, ठीक है। अगला पार्ट, भ्रूणपोष विकासशील भ्रूण को पोषण प्रदान करता है। नाम ही भ्रूणपोष है भाई साहब, करेगा क्या? भ्रूणपोष पोषण देगा उस पोषण को, ठीक है। बाद में भ्रूणपोष और अपने आप को डेवलप करेगा और वो पोषण देने का काम करेगा। इस तरह से ये पूरी पोषण आपको समझ में आनी चाहिए। क्या मैं पूछना चाहता हूं सभी विद्यार्थियों को, इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई भाई? बन जाएगा कि नहीं बनेगा? सवाल नीट में आएगा तो ऊपर से तो नहीं जाएगा ना भाई, दिमाग में बैठेगा। कुछ बैठा इस खोपड़ी के अंदर, जल्दी बोलो, इस खोपड़ी के अंदर कुछ नोट्स कहां मिलेगा? कुंदन कुमार को नोट्स पेड कोर्स में मिलेगा दोस्त, ठीक है। समझ में आई सभी लोगों को बात भाई? इस तरह से पूरा प्रोसेस होता है, पढ़िए ध्यान से, मिलिए ध्यान से। पेड कोर्स के लिए थोड़ा ध्यान रखिएगा, पैसे जोड़ना शुरू कर देना, बाद में मत बोलना पैसे नहीं थे इसके लिए, ठीक है। चलो भाई, थैंक यू सो मच, अपना ध्यान रखिएगा, बिल्कुल स्टार्ट करिए, मजा करिए और खूब पढ़ते रहिए, Revision करिएगा बार बार, नहीं समझ में फिर से पढ़िएगा मेरे से, ठीक है। Thank you, bye bye, bye bye. अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, बिल्कुल कोई समस्या, कोई डाउट, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। बच्चा अगर मुझसे पढ़ रहा है तो नीट के लिए जो जरूरी है वो पूरा कंप्लीट होना चाहिए। बच्चों को परेशानी नहीं आनी चाहिए, एकदम मक्खन होना चाहिए, मलाईदार मक्खन बोलते हैं जिसको, वैसे ही दिमाग में बैठ जाना चाहिए। थैंक यू सो मच, अपना ध्यान रखिएगा, मिलते रहिएगा, जरूर आइएगा क्लास को, लाइक जरूर करिएगा मेरी वीडियो को, इसके बाद फॉलो कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और उसके बाद अच्छा लगता है तो कमेंट करके बताइएगा अच्छी क्लास कैसी लगी। आपका मोटिवेशन, आपका प्रोत्साहन ही हमें और डेवलप करेगा और आप पेड कोर्स के बारे में सोचिएगा। थैंक यू सो मच, अपना बाय, थैंक यू।